आप देख सकते हैं हमारे खेत में इस प्रकार से खेती होती है यहां पर फुहारे द्वारा खेती होती है अभी इसमें आलू और मटर बोया जा रहा है इसलिए इसमें जो फार्मिंग है यह फुहारे द्वारा हो रहा है इसमें दो-चार लोगों को जुड़ना रहता है इसमे कि आप देख सकते हूं कि इसमें तीन लोगा हो भी सकता है अभी मैं मोटर चालू करने जा रहा हूं फिर आपको दिफाते हैं यह बटन मैंने टीपा यह देखा आनू की जागाए जैसा कि आप लाइब देख सकते हैं हमारे वीडियो में यह हमारे गाओं का एक उम्दा आवि यह होती है जैसा कि आप देख सकते कितने बेहतरीन तरीके से ताबर तोड हमारे देश के किसान जुटे हुए हैं और यह एक किसान है जो बहुत ही अनुभवी है और यह पाई पकड़े हुए है जैकि इसमें दो-चार लोगों की जरूरत होती है सामान नत्या है जो कुदा यह मेरा खेत है इसमें मटर और चना आलू बोया जाएगा कुछ समय बाद अब बंद करने जा रहा हूं दोस्तों जेशां कि आपको यह मेरा पाईप है यह मेरा टूबूल है जहां पर हम लोग मोटर से सिचाई करते हैं यह ड्रम है जहां पर पानी बहा जाता है कोई काम हुआ तो उसमें से हो जाता है काम और यह मेरा खेत है इसमें आलू बोच उस तरफ भी कुछ लोग जुटे हुए हैं अपनी खेती करने के लिए ये मेरा धाना भी कटा नहीं है जल्दिबे कटेगा और ये देखो अभी पाईप की खिचाई हो रही है उस तरफ का जो इतना भाग हो लग चुका है बस जितना भी आलू का खेत बचा है वही लगना बा कि वीडियो को इसकी मत कीजिएगा क्योंकि नहीं तो आप बहुत सारी डीटेल को मिस कर देंगे मैंने देखिए मोटर अभी चालू कर दिया है और इस पर लोड बहुत काफी ज़्यादा है क्योंकि इस में से फुहारा निकल रहा है और इस पर बहुत ही ज्यादा लोड पड़ रहा है यह हमारे देश की बहुत ही उम्दा टेक्नोलोजी है जो कि हमारे खेतों में समानत्य परियोग की जाती है यह हमारे देश के युवा किसान है यह कंश्टर और इसका भरपूर मजा लिया जा रहा है कितना आनंद मैं है यह अगर आप मेरी वीडियो को यूटूब पर देख रहे हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर कीजिए कर आप फेस्बुक पर कर रहे हैं तो उसको लाइक कर दिया भी में बंद करने जा रहे हैं इतको मैंने बंद कर दिया है क्योंकि कि जो सिचियोशन है वो आउट आफ हंडल हो रहा था हाथ में नहीं आ रहा था और चली हम इस पर बात कर लेते हैं अभी इनसे पूछे जाएगा कि आपको कैसा अनुभव हो रहा है तो फिलाल अभी ये लोग काम कर रहे हैं इसके पश्चात इनसे कुछ सवाल करेंगे हैं क्योंकि यही है जो अन्न दाता है देश के लिए और पूरे देश की पूर्ती इन्हीं किसानों से होती है और कितनी मेहनत करते हैं लोग तब जाकर अन्न की उपज होती है तो हम इसे बात करने की कोसिस करेंगे फिलाल अभी काम कर रहे है जैसे कि आप देख सकते हैं चुका है यह थोड़ा सा है और बाकी जो लगना बाकी है तो मेरा कुछ सवाल है आपसे जैसा कि आप देख सकते हैं यह देखिए हमारे किसानों कितना मेहनत करते हैं अब तब जाकर अन्न उगा पाते हैं और इनके इस मेहनत के लिए एक लाइक तो बनता है आप लाइक जरूर कीजिएगा सब्सक्राइब सेर्क जरूर कीजिएगा जय जवान जय किसान मैं चालू करने जा रहा हूं मोटर अभी आप जैसा कि देख सकते हैं थोड़ा साही बागी चुपा है और पानी देखिए बहुत ही तेजी से जा रहा है मैं आपको दिखानी कोशिस करूंगा काइमरा मैं जुमिट मैं आपको देखिए बहुत है